नमस्कार दोस्तों, मैं Anil Verma आपका हार्दिक स्वागत करता हूं मेरे इस YouTube channel पर। और आज ब्रह्म ऋषि विश्वामित्र की कहानी के भाग दो में हम बात करेंगे कि कैसे ब्रह्म ऋषि विश्वामित्र ने अपने तपोबल से इक्ष्वाकु वंश के राजा Trishunk को सशरीर स्वर्ग पहुंचाया था और जब इंद्र ने Trishunk को स्वर्ग से वापस धरती पर भेज दिया था तो कैसे उन्होंने अपने तप की शक्ति से एक अलग ही स्वर्ग की रचना कर दी थी। जैसा कि भाग एक में हमने बात की कि राजा होते हुए विश्वामित्र जब वशिष्ठ जी के आश्रम में जाते हैं तो कामधेनु को लेकर कैसे उन दोनों में भीषण युद्ध होता है, जिसमें कि हार का सामना करने के पश्चात राजा विश्वामित्र भगवान शिव की कठोर तपस्या करते हैं और उनसे सारे दिव्यास्त्र हासिल करते हैं और फिर एक बार पुनः वशिष्ठ जी के आश्रम पर आक्रमण करते हैं। लेकिन फिर से एक बार असफल होने के बाद वो क्षत्रिय धर्म का त्याग कर देते हैं और ब्राह्मणत्व को प्राप्त करने के लिए कठोर उग्र तपस्या में लीन हो जाते हैं। अगर आपने पार्ट वन अभी तक नहीं देखा तो उसका लिंक मैंने इस वीडियो के एंड में एंड स्क्रीन पर दे दिया है, आप उस वीडियो को जरूर देखें। तो आइए अब शुरू करते हैं विश्वामित्र जी की कहानी का भाग दो। ऋषि वशिष्ठ से हारने के बाद विश्वामित्र अपनी पत्नी को साथ लेकर दक्षिण की ओर जाते हैं और एक उग्र तपस्या में लीन हो जाते हैं। उग्र तपस्या में लीन होते हुए एक हजार वर्ष बीतने के पश्चात ब्रह्मदेव विश्वामित्र के सामने उपस्थित होते हैं और उन्हें राजऋषि पद से सम्मानित करते हैं। तत्पश्चात भगवान ब्रह्मदेव अपने लोक को वापस चले जाते हैं। लज्जा में सिर झुकाते हुए विश्वामित्र कहते हैं कि मैंने इतनी कठिन तपस्या राजऋषि का पद प्राप्त करने के लिए नहीं की थी, अपितु ब्राह्मणत्व एवं ब्रह्म ऋषि के पद को प्राप्त करने के लिए की थी, अतः ये मेरी तपस्या निष्फल ही साबित हुई। ये कहते हुए ऋषि विश्वामित्र एक बार फिर से कठोर तपस्या में लीन हो जाते हैं कि इसी बीच इक्ष्वाकु वंश के राजा Trishunk सशरीर स्वर्ग जाने की कामना करते हैं और इस कामना की पूर्ति के लिए अपने राजपुरोहित ऋषि वशिष्ठ जी के पास जाते हैं। लेकिन उनकी कामना सुनने के बाद ऋषि वशिष्ठ ये कहते हुए उन्हें मना कर देते हैं कि हे महाराज, ऐसा होना असंभव है। तत्पश्चात राजा Trishunk उनके सौ पुत्रों के पास जाते हैं और उनसे कहते हैं कि हे गुरुपुत्रों, मेरी ये कामना है कि मैं सशरीर स्वर्ग की ओर जाऊं, अतः आप एक ऐसा उपाय कीजिए, ऐसा यज्ञ कीजिए कि जिससे मेरी ये कामना पूर्ण हो जाए। यद्यपि मैं आपके पिता ऋषि वशिष्ठ के पास गया था, लेकिन उन्होंने मुझे मना कर दिया। राजा Trishunk की ये बात सुनकर ऋषि वशिष्ठ के सौ पुत्र अति क्रोधित हो जाते हैं और राजा Trishunk को क्रोधवश कहते हैं कि हे दुर्बुद्धि, जिस बात के लिए तुम्हें हमारे पिता ऋषि वशिष्ठ ने मना कर दिया है तो हम उस बात को कैसे पूरा कर सकते हैं। ऋषि वशिष्ठ तुम्हारे राजगुरु है, तुम उनकी बातों की ऐसी अवहेलना कैसे कर सकते हो।
ये सुनने के बाद राजा त्रिशुंक कहते हैं कि हे गुरुपुत्रो, कोई बात नहीं, आपने भी मुझे अपने पिता की तरह ही सूखा टरका दिया, अतः कोई बात नहीं, मैं कहीं और जाकर किसी आदमी को ढूंढता हूँ जो कि मेरी ये कामना या मनोरथ पूरा कर सके। ये अपमानित वचन सुनने के बाद उनके सौ पुत्र राजा त्रिशुंक को चांडाल बनने का शाप दे देते हैं और रात बीतने के पश्चात राजा त्रिशुंक एक चांडाल के रूप में परिवर्तित हो जाते हैं और दुखी होकर वो वन में भटकते हुए ऋषि विश्वामित्र के चरणों में गिर जाते हैं और उन्हें बताते हैं कि कैसे ऋषि वशिष्ठ ने उन्हें सशरीर स्वर्ग भेजने से मना कर दिया और जब वो ये कामना लेकर उनके सौ पुत्रों के पास गए तो कैसे उन्होंने उनकी सहायता करने के बजाय उन्हें शाप देकर चांडाल बना दिया। उसके पश्चात राजा त्रिशुंक कहते हैं कि हे महाराज, मैंने अपने जीवन में कभी झूठ नहीं कहा और असंख्य अश्वमेध यज्ञ किया, हमेशा प्रजा का हित किया, लेकिन फिर भी मेरे साथ ये अन्याय हुआ है और स्वर्ग तो छोड़िए, अब तो मैं इस लोक में भी मुंह दिखाने के काबिल नहीं रहा। अतः हे महाराज, आप मुझे स्वर्ग भेजने का समाधान निकालिए। अब मैं आपके चरणों को छोड़कर किसी अन्य व्यक्ति के पास नहीं जाऊंगा। राजा की ये दशा देखकर विश्वामित्र सांत्वना देते हुए कहते हैं कि हे त्रिशुंक, मैं तुम्हें इस पार्थिव शरीर के साथ स्वर्ग भेजूंगा, तुम इसकी चिंता मत करो। उसके पश्चात ऋषि विश्वामित्र अपने शिष्यों को बुलाते हैं और कहते हैं कि धरती पे जितने भी ऋषि मुनि हैं, तुम उन्हें जाकर बतलाओ कि ऋषि विश्वामित्र ने एक यज्ञ का आयोजन किया है, अतः सबको उपस्थित होना अनिवार्य है। और साथ ही साथ उन्होंने अपने शिष्य को यह भी निर्देश दिया कि जो मेरी इस बात की मना कर दे, जो इस बात को मानने से मना कर दे, तुम आकर मुझे उसके बारे में बताना, मैं उसको सज़ा दूंगा। ये सुनने के बाद ऋषि विश्वामित्र के शिष्य विश्वामित्र के कहे अनुसार सभी ऋषियों को न्योता देते हैं, लेकिन एक महोदय नाम के ऋषि और ऋषि वशिष्ठ के सौ पुत्र ये कहकर आने से मना कर देते हैं कि, कि जिस यज्ञ में चांडाल हो और जिस यज्ञ को करने वाला एक क्षत्रिय हो, भला उस यज्ञ में देव ऋषि और ब्राह्मण कैसे जाएंगे? भला एक चांडाल के हाथ का खाना खाकर स्वर्ग कैसे प्राप्त होगा? ऋषि विश्वामित्र के शिष्य ज्यों का त्यों ये वाक्य ऋषि विश्वामित्र को सुनाते हैं। ये बात सुनने के बाद ऋषि विश्वामित्र क्रोध में आकर ऋषि वशिष्ठ के सौ पुत्रों को शाप देते हुए कहते हैं कि निश्चय ही ऋषि वशिष्ठ के सौ पुत्र आज भस्म होकर यमपुरी जाएंगे और सात सौ जन्म तक इस धरती पर शवभक्षी बनकर नित्य कुत्ते का मांस खाएंगे और इस जग में मुष्टिक के नाम से जाने जाएंगे। ऋषि महोदय को वो निषाद योनि में जन्म लेकर दीर्घकाल तक दुर्गति भोगने का शाप देते हैं।
तत्पश्चात राजा त्रिशंकु को पार्थिव शरीर के साथ स्वर्ग पहुंचाने के लिए ऋषि विश्वामित्र एक यज्ञ का आयोजन करते हैं। तब उनके तपोबल एवं यज्ञ के प्रभाव से राजा त्रिशंकु सशरीर आकाश मार्ग होते हुए स्वर्ग पहुंचते हैं। स्वर्ग में पहुंचने पर देवराज इंद्र त्रिशंकु को कहते हैं कि तुम स्वर्ग के काबिल नहीं हो, अतः तुम पृथ्वी लोक पर ही वापस चले जाओ। ये कहने के बाद राजा त्रिशंकु स्वर्ग लोक से सिर के बल पृथ्वी की ओर गिरते हैं। तब वो ऋषि विश्वामित्र से अपने आप को बचाने की याचना करते हैं। ऋषि विश्वामित्र अपने तपोबल से उन्हें आकाश मार्ग में ही स्थिर करते हैं और कहते हैं कि हे राजन, अगर देवराज इंद्र तुम्हें स्वर्ग में स्थान नहीं देते तो मैं अपने तपोबल से तुम्हारे लिए एक अलग ही स्वर्ग की रचना कर दूंगा। ये कहने के पश्चात ऋषि विश्वामित्र नक्षत्रों देवताओं सहित एक स्वर्ग की रचना करते हैं। ये सब होने के बाद देवता कांपते हुए डर के मारे ऋषि विश्वामित्र के पास आते हैं और कहते हैं कि, कि हे ऋषि, हमने तो राजा त्रिशंकु को स्वर्ग में इसलिए नहीं स्थान दिया क्योंकि वो शापित है, इसलिए आप एक अलग स्वर्ग की रचना मत कीजिए। देवताओं की याचना सुनने के बाद ऋषि विश्वामित्र कहते हैं कि हे देवराज इंद्र, मैंने राजा त्रिशंकु को स्वर्ग में स्थान देने का वचन दिया है और मेरा वचन मिथ्या साबित नहीं हो सकता, अतः मेरे द्वारा निर्मित नक्षत्र एवं स्वर्ग तब तक रहेंगे जब तक ये तीनों लोक रहेंगे। ये सुनकर देवता कहते हैं कि हे प्रभु, ऐसा ही होगा, लेकिन आपके द्वारा निर्मित किए हुए स्वर्ग एवं नक्षत्र इस वैश्वांत मार्ग से बाहर रहेंगे। ये कहकर देवता अपने लोकों की ओर चले जाते हैं और राजा त्रिशंकु उस नए स्वर्ग में ऐसे सुशोभित होते हैं जैसे कि देवताओं के मध्य में इंद्र। तो ये थी हमारी आज की ये वीडियो। आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। जल्दी ही मिलते हैं एक ऐसी ही वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।